गुड मॉर्निंग अभी मैंने आपको महा कवीत हुजण का कवी पर्चे दिया था ठीक है उसके बाद सौरी गाता का केंद्री विंदू समझाया हुआ था अब मैं आपकी ये जो कवीता है उसका जो पहला है सेवाशुवर लिए इसका आर्ट समझाऊंगी द्यान से सुनिएगा ठीक है उसके बाद मैं च्छत्ऱ साजवाजी का जो प्रससिटी है उसको समझाऊंगी ठीक काफी कठिन लंग भी सी है थोड़ा ध्यान से आप सुनिएगा पहले मैं रीड करती हूँ उसके बाद मीनिंग बताऊंगे फिर समझाऊंगे साजी चतुरंग सेन अंग में उमंग धारी सरजा सिवाजी जंग जीतन चलत है भूसन भनाद नाद बिहाद नगारन की नदी नद मद गैवरन की रनत है हैल फैल खैल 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 खलन की गैल गैल गजन की ठैल पैल सेल उसरत है तारा सुत्तर नी धूरी धारा में लगाती जी में थारा का पारा पारावार योहलत है यह पहले पढ़की बताया है मैंने आब आपको मिलिंस बता देदें साजी मतलब सजागर चतुरंग सेन चारतरे की सेना अब चारतरे की सेना कौन-कौन सी? हाती, अश्वरत और पैदल ठीक है? उसके बाद सरजा सरजा यह सिवाजी की उफा दिये जंग जंग मतलब यूत जीतन मतलब जीतने बिजय प्राप्त करने के लिए नाद नाद मतलब आवाज बनी बिहद बिहद मतलब बेहद सीमाहीन है ना? मद मतलब हाती के कान से निकलने वाला मद जल गैवरन मतलब हाती गज रलत मतलब बहता है हैल फैल हैल फैल का मतलब क्या होता है? कोला हलसूर खैल भैल खैल भैल का मतलब क्या होता है? समूगी हलचल गैल गैल मतलब गली गली में खलक खलक मतलब खलक मतलब संसार गजन, गजन मतलब आती ठैल पैल मतलब धकम क्यों ना भीड़ भाड़ वाली जगह पर ठैल पैल होना ठीक है, सेल मतलब परवत उसरत मतलब वो खड़ते हैं तरणी मतलब सूरिय धूरी धूरी मतलब धूर जीमी, जीमी मतलब जैसे फिर थारा मतलब थाली पारावार मतलब समोत्र पारावार मतलब समोत्र ये तो आपकी मीनिंग हो गई अब इसका अर्थ समझाने जा रही हो, ध्यान से सुनिए जा कभी पूसर्ण क्या कहते हैं कभी भूशन कहते हैं कि जब सर्ताज सिवाजी अपनी चत्रंगनी सैना लेकर उस समय नगाडों की भीसर धनी बूँजने लगती है नगाडों की विशर धनी गुजने लगती है असंक नगाडे बचते हैं उनका सोर और कोलाहर सीमा हीन होने लगता है उस आवाज से सैना के हातियों की कनप्टियों से बहुत अधिक मद अर्था जल बहने लगता है जो नदी और नाले के जैसा रूप धारर कर लेता है हातियों की सैना अधियंत मस्ती और उससाह से भरकर युद के लिए आंगे बढ़ रही है सिवाजी की विसाल अजे सैना युद छेत की और प्रिस्तान करने के लिए संसार की गली-गली में खलवली मचा रही है उसके बाद सिवाजी की जो सैना है वो आज़ी-गली में मतलब खलवली मचा रही है उसको देख कर क्या हो रहा है और वो मतलब अपनी स्पृट से आगे बढ़ती चली जा रही है अतिदिक भीड भाड की कारण हाती परस पर एक दूसरे से टकराते हैं है ना अतिदिक भीड होती है जिसकी कारण हाती एक दूसरे से टकराते हैं एक दूसरे को धकेलते हैं तो ऐसा लगता है मानो कोई बड़ा परवत अपनी जगह से उखड़कर धरासवा ही हो रहा है सिवाजी की उस विसाल सेना की युद्ध की और प्रस्तान करने पर जो धूल उड़ती है जो क्या उड़ती है धूल उड़ती है तो वो धूल जब आसमान में च्छा जाती है आकास में च्छा जाती है तो ऐसा लगता है सूर्य जो ऐसा दिखाई देता है जैसे कोई तारा हो ठीक सूर्य तारी के समान दिखाई देने लगता है सेना के पैरों के प्रहार से समुत्र हिलता है तब ऐसा लगता है जैसे कोई थाली में भरा हुआ पारा हिल रहा हो हो गया? ओके? ये आपका पहला हो गया सेकंड देखियो छूटत कमानवान, बंदूक और कोकवान, मुस्किल होत मुर्चानों की ओट में ताही समय सिव राज हुकम पहला कियो, दावा बान देचिन पे बैरिन ले जोट में फिर यहां देखिये भूसन भनद, तेरी हिम्मत कहां लो कहां? किम्मत यहां लगी है जाकी भट जोट में ताहो देदे मूचन, कंगूरन पे पाहो देदे, घहाओ देदे अरिमु के कूद परे कोट में अब इसका अर्थ मैं समझाने जा रही हूँ इसको देखिएगा ठीक, पहले मीनिंग बता देती हूँ, उसके बाद अर्थ समझाती हूँ पहले मीनिंग देखिए, कमान मतलब तोब, आप समझते हूँ गए कमान मतलब तोब कोकवान, एक तरह का विसिज़ परकार का तीर होता है, जिसके चलने से एक विसिज़ दवनी निकलती है मूर्चा मतलब सुरक्षा सुरक्षा वाली जगह मूर्चा बंदी वाली जगह होती है जो खोद के खाई की रूप में बनाई जाती है ठीक है ओट मतलब आण में हुकुम हुकुम मतलब आग्या देना दावा दावा मतलब दावा मतलब अधिकार देशन देशन मतलब सत्रूpak जे ठीक उसके बाद है हिम्मती हिम्मती मतलब हिम्मत होना भादुरी भत भत मतलब योध्धा जोट मतलब समुवग जोट मतलब समुग अरी मतलब सत्रू और कोट मतलब किले ठीक अब ये मीनिंग हो गए अब इसके बाद आर्थ समधाने जा रहे हो ठीक है दिख रहा है ना आपको ठीक आप क्या कह रहे हैं भूसर कभी कहते हैं कि युद्धि के मैदान में तोप चल रही है गोली चल रही और एक विसेज प्रकार का हत्यार चल रहा है जो धोनी करता है है ना जो बहुत धोनी करता है एक अलग सी धोनी करता है अब मचानों की ओट में मतलब छुपने वाली जग है मचानों की ओट में भी प्राण रक्षा करना कठिन हो गया है उस समय मरहटे बीरों ने सिवाजी की आग्या से हिम्मत बांद कर ऐसा प्रवल आक्मन किया कि सत्रू बीरों के सम्हूई में भी सोर मच गया हे सिवाजी अब वो क्या कहते हैं कि हे सिवाजी तुम्हारी हिम्मत का मैं कहा तक बखान करूँ है ना आपकी बीरों के सम्हूई में भी बड़ी प्रतिष्ठा है आपके बीर सिफाई मूचों पर ताव देते हुए कंगूरों पर देखाओगा किले में कंगूरे बने रहते हैं उन कंगूरों पर पाउँ टेकते हैं और सत्रू के सत्रू के मुखों पर घाव बनाकर कहा कून रहे हैं किले में कून पड़ते हैं कहा कून पड़ते हैं किले में कून पड़ते हैं आराना समझवें उसके बाद आद ये वाला देख लिया छलिए निक्सत म्यान ते मयूखे प्रलेवान कशे फारेतम तोम से गैनन की जालको लागती लपती कंठ बैरन की नागिन सी रुद्री रिजावे देदे मुंडन की मालको लाल छिती पाल छत्र साल महाभाव वली कहा लो बखान करूं तेर करवालको कि प्रती भट कटा के कटी एकेती काटी काटी काल कासी किला के कले उदेद काल को ठीक अब छत्र साल जी के बारे में बताने जारे हैं मन कि छत्र साल जी कहा है ये इसमें क्या बताये गया है ये मैं पहले मीनिंग बताऊंगी उसके बाद मैं आपको आर्थ समझाऊंगी खोल से तरवार जब निकलती है काई से खोल से प्रले मतलब प्रले प्रले मतलब प्रले प्रले आना ठीक उसके बाद दिया है गैंदन के गैंदन के मतलब हातियों के समूर भानू भानू मतलब सूर्य भानू मतलब सूर्य फारे मतलब फाड़कर फारे मतलब फाड़कर ठीक तम तोम मतलब अंधेरा तम मतलब अंधेरा होता है लागत मतलब लगती है फिर लपकी लपकी मतलब ज्वाला लपकी मतलब ज्वाला बैरिन बैरिन मतलब सत्रूं की गैंदन गैंदन मतलब गैंदन का मतलब होता है सत्रू जाल मतलब समूव जाल मतलब समूव उसके बाद दिया है आपका प्रतिभट मतलब प्रतिभथी योद्धा कटक मतलब सैना कटक मतलब सैना किला की मतलब खुश होती ही, किलकारी मारती है और कलेउ मतला भैट कलेउ का मतला भैट ठीक है, ये तो आपका क्या हो गया मीनिंग अब इसका अर्थ में समझाने जा रहे हैं ध्यान से सुनिएगा अब छत्रे साल महारत साल जब यूद्ध करने लगते हैं तब उनकी म्यान से जब तलवार निकलती है म्यान से क्या निकलती है? तलवार निकलती है तो जब उसकी चमक ऐसी चमकती है जैसे प्रलाकाली सूरी अपनी महाजवाला बरसा रहा है मतलब वह है, जब उनकी म्यान से तलवार निकलती है तो वो उसकी चमक किस के समान लगती है सूरी की महाजवाला के समान लगती है ये चमतकारी हुई तलवारें अपने सत्रों के समूर रूपी घने अंदकार को चीर कर रख देती है क्या करती है घने अंदकार को चीर कर रख देती है इसकी जो लपट है वो सत्रूों के कंठों में जैसे कोई नागनों के समाल लिपट जाती हुई दिखाई देती है इस प्रकार से अपने सत्रू के मुंडो को मुंडो क्या करती है कारती है और मालाओं के समान भग्वान संकर को के गले में माला जैसे सजा देती है संकर के गले में मुंडो की माला सजाती हुई रिजाती हुई नजर आती है ठीक है अब उसके आगे उन्होंने कहा है महाराज जिराज 16 साल महा बलवान है आप तो आप कैसे महा बलवान है इनकी बीरता की प्रसंसा कहां तक की जाएं इनकी बीरता की प्रसंसा हम नहीं कर सकते ना की तलवार की प्रेसंस है कर सकते ये तो अपने सत्रों की सैना को काट काट कर कालिका को कालिका के समान किलकारी देती हुए काल को भैट चड़वाते हैं जब ये क्या करते हैं इनकी भीरता कहां बखान नहीं कर सकते ये तो अपने सत्रों की सैना को काट काट कर कालिका के समान क खिलकारी देती हुए काल को भैट कर रहे हैं। ठीक है? ओ गया ये? उसके बाद। परचीने ऐसे परे, परचीने वीर, तेरी बरची के बरचीने की खलन के। अब ये इसका जो है, मैं पहले मीनिंग बताती हूँ, उसके बाद आपको अर्थ संधाओंगी। ठीक है? मीनिंग पर ध्यान दीजे। दिया है भुजभुजगेस। पीछा करती हुई, दीहे मतलब दीर्ग, दीहे मतलब दीर्ग। उसके बाद दिया है आपका बक्तर, बक्तर मतलब कबज्य होते हैं वो, पक्हारन, पक्हारन मतलब हाती, के उपर पड़ी हुई लोहे की जाली। मीन मतलब तो समझते हो, आप मचली है ना। उसके बाद दारुन मतलब भैंकर, दारुन मतलब भैंकर। कर परवाह मतलब प्रवाह परवाह मतलब प्रवाह उसके बाद जलन जलन मतलब पानी बखान मतलब कहना बलन मतलब बलों पच्छी मतलब पंच्छी पच्छी मतलब पंच्छी परचीने मतलब परकटे बर मतलब प्राण धलन मतलब दुष्टों ओके यह आपकी मीनिंग हो इसमें घुशन कभी क्या कहते हैं वो कहते हैं कि ये राजा चंपत राय के पुत्र महाराच छत्र साल महाराच छत्र साल किसके पुत्र है चंपत राय के महाराच चंपत राय के सुपोत्र महाराच छत्र साल तुम्हारी बर्ची तुम्हारी भुजाओं रुपी सेश नाग की साथिन है वो नागिन की समान है यह बर्ची भैंकर एवम क्लूर सत्रूं को बड़े बड़े समूहों का पीछा करती हुई उनके प्राणों को चुन-चुन कर खा जाती है ठीक तुम्हारी बर्ची तो कफचों और हाथी के ऊपर पड़ी हुई लोहे की जाली मैं इस प्रकार सीधी गुष जाती है जिस प्रकार कोई मचली पानी के प्रवल प्रभाय वो चीरती हुई पार हो जाती है पूसन कहते हैं कि यह मारा 16 साल तुम्हारी सक्ति की तुम्हारी बीरता की मैं कितनी प्रेशनसा करूं है ना मैं उसका बढ़न नहीं कर पा रहा हूँ तुम्हारी बर्ची जो है वो क्या कर रही है सत्रों के सत्रों को काट काट कर सत्रों के सत्रों को इस तरह काट रही है जैसे कोई पक्छी के पर काट देता है पक्छीयों के पर काट देता है और वो जमीन पर पढ़ कर ऐसे जट पटा रहे है जैसे कोई पक्छी के पर काटने के बाद वो है जमीन पर गिर का जट पटाता है है ना वो है दोष्टों के प्राणों को ऐसे छीन रही है तो ये तो आपके इसका भी आर्थ हो गया अब आपका जो question answer है ये question answer जो है आपको pdf मैं दूंगी और ये आप लोग थोड़ा सा जो exercise है कम कम है ये आप लोग swim करिएगा ठीक है आपका ये lesson to list okay